हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई न्यू उट्यूब चैनल आज हम बात करेंगे माईलस कब आप कहे जाने वाली टीवी एस इस्पोर्ट की जो कि अब बीएस सिक्स हो गई है और जानेंग इसमें क्या है इसका प्राइज इसमें फ्यूचर आपको क्या मिलते हैं इसके स्पे इसके प्रेंट साइट की तो फ्रेंट साइट पे सबसे पहले आपको यहां पे यहां पर लोगों मिलेगा जो कि स्टीकर में आता है उसके नीचे यहां पर आपको डिजाइन दिख रहा है यहां पर आपको LED DRS मिलते हैं जो कि जलने पर काफी अच्छे लगते हैं मैं आपको स्पाउन करके दिखाता हूँ यह ओद करें मैं एकिन прим हो रॉष्छी में जादा कि दिखनी रहे है यह रात कि देखाए दें गए ईसके गारी की लुकिंग भी काफ़ी अच्छे हो जाती है और उसके नीचे आप यह म들이 यहां पर काफी हार्ड मटीरिल यहां पे कमपैनी यूज कर आगा कमपैनी इसमें थोड़ा सॉफटेश्य माटीरियल यूज करती जो की फ्लेक्सिबल होता है तो काफी अच्छा रहता हो इसकी लाइफ भी काफी अच्छी रहती हैं कि यहां पर आप साइड मेरे यहां पर देखेंगे तो फेंडर पर आपको प्राइंडर मिलेगा और उस पर आपको जो है यहां पे ईलोल राव हैं यहां पे यहां पर करें तो यह reflectors और यह आपको दोनों तरफ मिल जाएगा यह उधर भी है और इस साइट पर भी है और अगर हम बात करें इसके टायर की तो यहां पर आपको टायर इसमें टीवियस कहीं मिलेगा जो की अगर हम बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो यहां पर आपको आपको यहां पर आपको यहां पर आपको बात करें तो आपको 17 इंचिस के यहां पर आलोई मिल जाएंगे और अगर हम बात करें इसकी ब्रेकिंग की तो यहां पर आपको 130 mm की आप आपको ड्रम ब्रेक मिल जाएगी जो की एजवीटी टेकनोलजी के साथ आती है एजवीटी टेकनोलजी से यह होगा कि अगर आप अगला ब्रेक यूज़ करेंगे तो थोड़ा पिछला ब्रेक भी यूज़ हो जाएगा और जिससे आपकी कंट्रोलिंग बाइक पे और अच्छी रहेगी अब हम बात करते हैं इसके र अब इसमें काफी अच्छा कंपणी ने काम कर रहे हैं इसको थोड़ा हाड मटीरियल कर दिया और इस बात करें इसके टैंक के तो टैंक सबसे पहले मैं बता देता हूं इसका टैंक कैपिसिटी है 10 लीटर और इस पे भी नए ग्राफिक यूज़ करेंगे हैं यह आपको यह बिल्कुल नए ग्राफिक हैं 3D में आ जाते हैं 3D सॉरी 3 शेड में आपको डिलाइन मिल जाएगा न्यू ग्राफिक हैं और सबसे अच्छा जो उसका लगता है वह आपको प्रीमियम फील कराएगा यहां पे टीवी एस का लोगो जो की 3D में आ जाता है यह दूर से देखन मिलेगी जो की काफी अच्छे लगते हैं काफी बड़ी से यहां पर कंपनी ने स्पोर्ट की बैजिंग दी है उसके नीचे जो साफ वीरियंड लेंगे जैसे आप कि वीरियंड लेते हैं तो यहां पर की ब्रैंडिंग आ जाएगी अगर आप लग्ट्रिक साट वीरियंड आपको थोड़ा मैट में यहां पर प्लास्टिक देखने को मिल जाएगा जो की इसकी कॉलिटी थोड़ी और अच्छी हो जाती तो और अच्छा रहता यहां पर आप देखेंगे एक्सास्ट पर पूरी क्रों की फिनिश आए और बाखी बलेक एक्सास्ट है यह दिखि और प्रिक गंपनियस को और कर सकती थी हैं और यहां पर आपको इसका जो है कैसे लेटिक कंवर्टर मिल जाइगा जो कि ब्युए सिक्स हो गई है में आप जे सारी वायकों में आने लगा है और यह पूरा एक्शॉट यहां पे इसने कवर करा हुआ है और इसका एक्शॉट जो है BS4 के मुखाबले काफी अच्छा हो गया और इसकी साउंड भी काफी अच्छी हो गया और रेफाइन्मेंट लेवल भी काफी अच्छ हो गया इसके मैं आपको इसको मैं आपको इसकी हावास सुनाता हूँ एक्जाउस नोट करिएगा तो यह कुछ इस ताहर से इसका एक्जाउस नोट है और अब हम बात करते हैं इसके रियर की तो रियर पर आप यहां पर देखेंगे यह इसकी टेल लाइट है जो कि कमपनी ने इसको चेंज नहीं कर रहा है यह वही पुरानी वाली टेल लाइट है और यहां पर आपको एंडि प्लास्तिक काता है और फुली कवर रहता है यहां पर आपको चैन कवर मिल जाएगा जो कि प्लास्तिक काता है और फुली कवर रहता है जो कि आपकी चैन की लाइफ के लिए भी अच्छा है जिससे चैन में पानी नहीं जाएगा और चैन की लाइफ और अच्छी हो जाएगी और यहां पे भी आपको एक फुट्रेस मिलेगा यहां पर आपको साइड स्टेंड है और अगर हम बात करें इसके रियर सस्पेंशन क को फाइव स्टेब अजिस्टेबल मिल जाएगा जो कि हैड्रालिक शॉक अब्सॉर्बर है और यह खराब रास्तों के लिए भी काफी अच्छा है और इससे आपकी राइट कॉलिटी भी अच्छी हो जाएगी अब जब हम इसका राइट डिव्यू करेंगे तो आपको बता करें और क्रेंट चरु तो यह सिल्वर में आ जाता है जो कि अच्छी अच्छा लगता यो सी टी nasa काफी अच्छी आपको यह और itšбо नहींड़ जाएगा जो की थीन कि अपको यहां पर रियर में भी 17 इंचिस के एलॉइ मिल जाएंगे और आपको टायर मिलेगा 3.0 17 का यहां पर आपको टायर मिल जाएगा जो कि ट्यूब टायर है मैं पहले बता चुका हूं और यह बहुत बड़ा ड्रॉबेक है अगर इसमें आपको ट्यूबलस टायर मिलते तो यह गाड़ी और भी आपके लिए अच्छी है अब हम बात करें इसके मीटर कॉंसोल की तो आप यहां पर दिखिए इसका मीटर कॉंसोल दो पार्ट में हैं एक में आपको यहां पर और मिल जाएगा एक में आपको फ्यूल मिल जाएगा जो कि देखने में काफी अच्छ तो यहां पे आपको स्फीडोमीटर मिल जाएगा यहां पे आपको salt is make a 4 इस हैban czyli for the जो कि आपके फ्यूल इंजेक्शन में कोई भी प्रॉब्लम होगी तो यह लाइट ब्लिंग हो जाएगी और यह काफी अच्छा कमपनी फीचर देती है यहां पर पावर का जो कि आपकी माइलेज मेंटेन करने के लिए काफी अच्छा है अगर आप अपने इंजन पर पावर देंगे तो यह लाइट ब्लिंक हो जाएगी जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका माइलेज कम हो रहा है और आप इस पर ध्यान देगे चलाएंगे तो यह आपको अच्छा माइलेज देगी अगर आप माइलेज की बात करें तो कमपनी क्लेम करती है 95 KMPL का जो कि आप बात करें इसके हैंडल की तो यहां आपको यह हैंडल पूरा ब्लैक फिनिश में मिल जाएगा जो कि इसकी पेंट क्वालिटी थोड़ी कमपनी और अच्छी कर सकती थी इसकी पेंट क्वालिटी मुझे जादा पसंद नहीं आई और इसकी मैं आपको की रिखा देता हूं यह इसकी की है कुछ इस तरीखे से जो की काफी अच्छी है अब हम बात करें इसके सुईचिस की तो कमपनी नहीं यहांब पूरे सुछिस बगडर डालें जो की है आपने ब्यशन बैस पूर अगर टीवियर स्पोर देखी है तो उसके आपने देखे हो काफी अच्छी यहां पे लेकिन कंपनी ने उसके नियुक्तिती हॉस में और यह काफी प्रीमियम करते हैं कि यहां पर देखेंगे अगर आपको DRS विछ जला सकते हैं the यहां पर आप देखेंगे यहां पर बड़ी सी सुच दी गई है जो कि सेल्व स्टार्ट किये और इधर वाल आप देखेंगे तो यहां पर ब्रेक लीवर है जो कि कमपनी थोड़ा और अच्छा कर दिती इसकी फिट अन्पिनिश काफी लो लग रही है यहां पर गृप भी का यहां पर आप देखेंगे यहां पर लो बीम हाई बीम का स्विच है और यहां पर आप देखेंगे यहां पर आपको पास का स्विच मिल जाएगा जो कि एक काफी यूसफुल फीचर है अई अई है आपो अई हम भी कंसूह लिए अगर हम बात करें सके कर बेंकी की तो आपको 110 के सीजिए का कर भेंट मिल जाता हैं और अगर सकी तॉप स्पीच की बात करने में तो Compony 90 kmph की इसकी टॉब स्पीड है और इसमें आपको एर कूल इंजन मिल जाता है और आपको इसकी रिजर्फ फ्यूल कैबिसिटी है टू लीटर्स की और आपको यहाँ पे ओवरॉल लेंट आपको मिल जाती है 1950 mm की और ओवरॉल विद आपको मिल जाती है 1305 mm की ओवर ऑल राल हॉइट आपको मिल जाती है 108 mm की वील बेस आपको मिलता है 1236 mm का और ग्रऑंड क्लियरंस की बात करें तो यहाँ पे 175 mm का यहाँ पे इसका ग्राउड क्लियरंस आ जाता है और सीट हüइट की बात करें 790 mm की सीट हüइट हुएट हेटी है और सबसे में बात जो है वो इसका प्राइज है आपको इसका एक शोरूम प्राइज सेल्फ विरेडियेंट का है 57,940 रुपए जो कि आउन रोड आते आते 71,052 रुपए हो जाता है जो कि आपके फौकेट फ्रेंड्लि ए भाइक है आपको फीचर भी त्रीels भी अपको ठीक ठाक दीरती है आपको सबसे अच्छे है इसमें आपको माइलज मिल जाएगा और ये बजट में भी आपके काफी इच्छे से फिट हो आती है और ये आपके लिए काफी अच्छी रहेगी भाई दोस्तो अगर आप कोई वीडियो मेरी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और बताईए कैसी लगे आपको टीवेज स्पोर्ट बीच शिक्स अच्छों